आप देख रहे हैं अब तक नूस चैनल हाई आज दी आज इंदुस्तान दुर में देख रहे हैं कि आज का दीन महीलाओं के लिए कापी ट्रिक्वाटर मागा लागता है पुरे देश बर में आज महीला दिवस मनाया जा रहा है यानि के वाकिन डेट जिसे आज हम उलकाद कर करने के लिए क्या है कि महीलाओं के दिन पर वह क्या करना चाहेंगे महीलाओं के लिए तो आई उस्से उलकाद करने के जानी के लिए कि घाला क्या है महीलाओं को तो इसकी भी एक स्टोड़ी है, जैसे हर एक हुमन्स की स्टोड़ी उती है उसी तरीके से जैसे 1908 में New York में लेडिज लोगों ने 15,000 लेडिज लोगों ने एक मार्ष निकाला था इस माम के तहर्ट क्या उनका वर्किंग आर्स जो होता है जोब टाइमिंग जिसे बोलते हैं तो काम करने के घंटे कम हो जाए और एक उनको मतदान का भख मिले इसके तहें इनों ने एक आंदूलन किया था और वो एक साल के बाद राष्ट्रिय इसको एक साल के बाद मनिया दिवस गोशित किया इसमें क्लारा जेट की नाम की एक लेडिस थी जिनोंने ये मुद्दा लेडिस के रहा था वो भी एक लेडिस के बहुत सरान्मी की बात कि क्लारा जेट की नाम की लेडिस ने ये मुद्दा इंटरनेशनल प्रेस कॉर्फरेंस में रहा था जहां पे सब जो काम काजी जो ओरते थी उस टैंड में बहुत अच्छे तरीके से इसको सबर्थन दिया था तो इसके तहत ये सुझाओ आगे बढ़ा और फिर 1910 में ये सुझाओ रखा गया था और 1975 में इसको एलिजेविक किया गया मतलब ये कब लागू हुआ और ये तक से एक थीन के तहे इसके उपर काम स्टाट हुआ और एक थीन के तहे चार देशों में मतलब पहली बार Women's Day मनाया गया जैसे New York के Australia ने जर्मानी, Australia, Denmark यहां पर पहली बार Women's Day मनाया गया सेलिब्रेट हुआ और ये 8 मार्च की तारिक ऐसे हुई कि 1975 में रूस में जब एक लठाई हुई थी उसमें और तो ने ब्रेड एंड पीस ये नारा लगाया था मतलब खाना और शांती तो वहाँ पा इस इस चैनग में जो नेता था तो उसको उन्होन ने जगे पर से हटाके और अपने मतदार का हग पी लिया और ये नाराइक को काइम किया तो वहां से उस टाइब को कुछ कैलेंडर के हिसाब से जमाने को चलाया जाता था तो वहां को कुछ परवरी का महनत था लेकिं कैलेंडर के हिसाब से वह आठ मार्च आता है तो आठ मार्च को फिक्स कर दिया गए वह तारीख को तो आठ मार्च तारीख इसी तरीके से आ और दूसरी एक बास पर कहना चाहोगी कि हम इंडिया में रहते हैं भारत में तो भारत एक कई हो दे है और यहां पर सभी राखे लोग रहते हैं तो भारत में एक चीज कभी-कभी एक बास से यह भी डर लगता है जैसे निर्भया कांट हुआ था तो भारत कि उस केसमें उस लेडी इसको 7 साल बात ज्याय मिलने को उन्हों के गुले-गार तो सास साल लग गए थ氣 न्याय मिलने के लिए और एक कप्रीयंकारेटी का केश सीमें को बहुत बुरी तरीके से लेडिकी और बहुत बुरे हार हुए थे, पोलीस ने वो को ज्यायत दिला है, लेकिन उस पे ज्यायत पर ही सावाथ खड़ा होने लगा कि यह इक कोई तरीके से दिये जा रहा है और एक इसा हमने देखा हुगा है इडिया में हमारे के बहल होती है जो आपने भाइ के लिए और प्रहц pathway को पढ़ने के लिए भेज़ती है और प्रहर के कामकाज सकते हैं और दूसरे भी तो उसमें हाथ पटाने लगती है और दूसरे भी एक ऐसी चीज़ है कि जैसे भून हत्या हो रही है तो एक लड़की का अगर भून है तो उसको खतम करने की कोचिश की जाती मतलब उसको बढ़ावा भी एक दिया जाता महिला को क्या मेसेज देना चाहेंगे आपके? एक पीवी सिंतु है जिन्होंने मैडल लेकर आये हैं गोल्ड मैडल लेकर सानिया मिलता है और सब में में बात हम में मालेगाउ की लेडिस हूं मालेगाउ में आयशा हकीम नाम के जो मैडम थे उन्होंने जो आज मालेगाउ फिल्टर पानी पी रहा है उन्होंने फिल्टर प् हमने भी ऐसा कुछ सोचना चाहिए कि हम भी ऐसा कुछ कर सकती है लेडीज बहुत कुछ कर सकती है तो इनको अपने नजर में आइडियल बनाके हम भी हमारी हिम्मत को बढ़ाते हैं यह सारी लेडीजों को हमको आइडियल बनाके अपने आगे के पीडी के लिए इनके नक्षे कदम पे चलना चाहिए ताकि हमारी आने वाली पीडी में बहुत सारा सुधार है